जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग jp power company के बारे में बात करेंगे। देखिए, jp power का जो शेयर प्राइस है कई दिनों से छः से सात रुपये के बीच में ही अटका हुआ है, ना तो इससे नीचे जा रहा है ना इससे ऊपर जा रहा है। हालांकि नीचे ना जाए तो ही बेहतर है, लेकिन सवाल यह है कि आखिर इसके ऊपर कब जाएगा। तो इस वीडियो में हम लोग इसी संभावना के ऊपर बात करेंगे कि इसका शेयर प्राइस सात रुपये के ऊपर कब निकलेगा और साथ में इस कंपनी का फ्यूचर ग्रोथ क्या है, तथा यह भी बताऊंगा कि अगर नया लोग इसमें एंट्री लेना चाहते हैं तो क्या उन्हें लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। हर एक चीज़ पर कंप्लीट बात होगी। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले इसका मार्केट कैप जो है चार हज़ार सात सौ करोड़ रुपए, लगभग पाँच हज़ार करोड़ की यह कंपनी बन चुकी है और यह अब एक पेनी स्टॉक नहीं कह सकते, इसको स्मॉल कैप कंपनी कहेंगे। शेयर प्राइस है छः रुपये नब्बे पैसा आज के दिन का यह शेयर प्राइस है और हरे निशान पर बंद हुआ है। आज भी हाई लगा चुका है ग्यारह रुपये बीस पैसा का। देखिए, यह हाई इसी साल बारह जनवरी को लगाया है और बारह जनवरी को हाई लगाने के बाद से शेयर प्राइस नीचे जाने लगा। तो फाइनली देखेंगे फरवरी, लगभग बाईस फरवरी से इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है और अभी मार्च चल रहा है तो लगभग एक माह से इस कंपनी का शेयर प्राइस एक कंसोलिडेटेड रेंज में ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। और रेंज रेंज क्या है तो देखिए छः रुपये से सात रुपये, इसी के बीच में आप देखेंगे तो एक माह से इस कंपनी का शेयर प्राइस लटका हुआ है, न इससे नीचे जा रहा है न इससे ऊपर जा रहा है। हालांकि देखिए होता क्या है, जब कोई किसी कंपनी का शेयर प्राइस कई दिनों से एक खास रेंज में ट्रेड करने लगता है तो उसके बाद जब उसे बाहर निकलता है तो बहुत संभावना होती है कि उसका शेयर प्राइस ऊपर की तरफ ही जाता है, मतलब कह सकते हैं एक प्रकार से विस्फोट होता है। तो हो सकता है एक माह से कंपनी का शेयर प्राइस लटका हुआ है जो, तो जैसे ही से बाहर निकलेगा शेयर प्राइस सात रुपये से ऊपर जाते हुए आपको दिख सकता है। अब समझिए, इस कंपनी का बुक वैल्यू पंद्रह रुपया। बुक वैल्यू किसी कंपनी का जितना अधिक रहे उतना अच्छा होता है शेयर होल्डर्स के लिए, लेकिन इसका शेयर प्राइस देखिए बुक वैल्यू से नीचे आ गया है। सामान्यतः किसी कंपनी का शेयर प्राइस बुक वैल्यू से नीचे नहीं आता है, लेकिन इसका आ गया। हालांकि यह कोई नुकसान नहीं है, शॉर्ट टर्म के लिए नीचे आया है। ओवरऑल अगर बात करें तो कंपनी का शेयर प्राइस अपने बुक वैल्यू से ऊपर ही रहता है और बहुत जल्द इसका भी शेयर प्राइस अपने बुक वैल्यू के ऊपर जाते हुए दिख सकता है। इसके अलावा इसका आर ओ ई और आर ओ सी दोनों पॉजिटिव है। कंपाउंडिंग प्रॉफिट ग्रोथ रिटर्न बात करें तीन साल का तो तीस परसेंट है। एक पेनी स्टॉक के लिए इसका जो कंपाउंडिंग प्रॉफिट ग्रोथ रिटर्न तीन साल का तीस परसेंट है, बहुत अच्छा है, सुटेबल है। समझिए, इसका जो रेजिस्टेंस लेवल है आठ रुपया और दूसरा रेजिस्टेंस लेवल है आठ रुपया सत्तर पैसा। अगर कंसोलिडेटेड रेंज से बाहर निकलने के बाद, जैसा कि मैंने कहा, अधिकतम शेयर प्राइस ऊपर जाते हैं, ऊपर जाता है तो आपको आठ रुपया और या और आठ रुपये तक पहले जाएगा और उसके बाद आठ रुपया सत्तर पैसा के लेवल को पार कर जाता है तो यह लगभग दस रुपये के आसपास या अपने हाई के लेवल तक जाते हुए आपको दिख सकता है। और इसका जो सपोर्ट लेवल है, मान लीजिए अभी तो लटका हुआ है, देखिए शेयर बाजार में कुछ फिक्स नहीं होता है, हो सकता है कंसोलिडेटेड रेंज निकलने के बाद शेयर प्राइस डाउन भी आ जाए, तो अगर डाउन आएगा तो आ सकता है छः रुपया और दूसरा का जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल रहेगा पाँच रुपया पचहत्तर पैसा। यहाँ तक आप बात समझिए। अब समझिए इसमें जो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है छब्बीस पॉइंट जीरो दो प्रतिशत है। प्रमोटर्स की हिस्सेदारी जो पेनी स्टॉक के हिसाब से लगभग ठीक है। इसके अलावा इसमें फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर वालों की इसमें हिस्सेदारी है वन पॉइंट जीरो दो प्रतिशत। और अच्छी बात यह है कि इनकी हिस्सेदारी धीरे धीरे बढ़ रही है। देखिए क्या होता है, विदेशी निवेशक जब किसी कंपनी में अपनी हिस्सेदारी बढ़ाते हैं तो उस कंपनी के लिए अच्छा माना जाता है और इससे एक बात की संभावना बढ़ती है कि शेयर प्राइस अगर नीचे आता है तो ये लोग उसको नीचे नहीं आने देंगे, स्थिर कर लेंगे। और सबसे मजे की बात यह है कि इसमें डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर यानी कि हमारे देश के जो म्यूचुअल फंड बैंक वगैरह होते हैं उनकी हिस्सेदारी भी इसमें अच्छी खासी है, लगभग तेईस पॉइंट दो आठ प्रतिशत, और पब्लिक की हिस्सेदारी तो लगभग पचास परसेंट की है ही। अब यहाँ समझिए कंपनी का फंडामेंटल बहुत तगड़ा, बहुत तगड़ा नहीं कहेंगे लेकिन हाँ ठीक है। देखिए दिसंबर तिमाही के रिजल्ट की बात करें तो रेवेन्यू नौ सौ दो करोड़ से बढ़कर सीधे चौदह सौ करोड़ रुपया हो गया है, मतलब रेवेन्यू जबरदस्त बढ़ा है और जब रेवेन्यू बढ़ा है तो प्रॉफिट भी बढ़ा है। देखिए क्वार्टर टू में इसको लॉस हुआ था, प्रॉफिट नहीं हुआ था, माइनस एक करोड़ का लॉस था, लेकिन क्वार्टर थ्री के रिजल्ट में इस एक करोड़ का लॉस को रिकवर करते हुए कंपनी एक सौ सात करोड़ का प्रॉफिट पर पहुंच गई, जबरदस्त प्रॉफिट गेन हुआ है। साथ में अर्निंग पर शेयर भी देखेंगे क्वार्टर टू में कुछ नहीं था, जो क्वार्टर थ्री में बढ़कर पॉइंट वन छः पैसा हो गया। मतलब फंडामेंटल में कोई कमी नहीं है। असेट्स भी कंपनी के लगातार बढ़ते जा रहे हैं और हालांकि कंपनी के ऊपर कर्जा है लगभग पाँच हज़ार एक सौ इकहत्तर करोड़ का, लेकिन कर्जा हालांकि देखेंगे तो इसके जो मार्केट कैप है उससे अधिक ही है, लेकिन अच्छी बात यह है कि कंपनी धीरे धीरे कर्जा कम करती जा रही है और यही एक निगेटिव चीज़ है कंपनी में कर्जा है। बाकी दूसरा ओवरऑल अगर बात करें तो जो कंपनी का बिजनेस मॉडल है, जो कंपनी का फंडामेंटल है, वो मुझे परफेक्ट नजर आता है इसके वैल्यूएशन के हिसाब से, मार्केट कैप के हिसाब से। समझिए आप इसको क्वार्टर फोर के रिजल्ट तक अगर आपके पास इसमें हिस्सेदारी है तो बेशक होल्ड कीजिए। क्वार्टर फोर का रिजल्ट आता है तो कंपनी में एक विस्फोटक धमाका होगा, आप मतलब मतलब आप कल्पना भी नहीं कर सकते कितना ऊपर यह कंपनी आपको लेकर जा सकती है। सबसे मजे की बात मैं आपको बता रहा हूँ, अभी ये जो पावर जनरेशन का काम करती है कंपनी, इसका लक्ष्य दो हज़ार तीस तक हाइड्रोजन एनर्जी, जो अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, भारत सरकार का जो लक्ष्य है हाइड्रोजन से बिजली बनाने का, इसके ऊपर भी कंपनी काम कर रही है। दो हज़ार तीस तक कंपनी कंपनी यह कम्प्लीटली इसमें उतर जाएगी। उसके बाद इसका मतलब फ्यूचर काफ़ी ब्राइट है अगर इस सेक्टर में कंपनी खरा उतरती है, काम अच्छे से करती है तब। इसलिए अगर आपके पास शेयर है तो ज़्यादा नहीं, क्वार्टर फोर के रिजल्ट तक आने तक होल्ड कीजिए और अगर उसके बाद भी आप इसमें बने रहना चाहते हैं तो बेशक बने रह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अट्ठासी परसेंट लोग देखेंगे तो ऐसे ही इसको बाई करने के लिए सजेस्ट कर रहे हैं। और अगर कोई नया व्यक्ति इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, नया इस कंपनी का शेयर बाई करना चाहते हैं, तो मेरा उनसे गुजारिश रहेगा कि अगर इस कंपनी का शेयर प्राइस पाँच रुपये के लेवल तक आता है तो वहाँ पर आप एंट्री ले लीजिएगा, अभी एंट्री मत लीजिए, आपके लिए रिस्की हो सकता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको मेरी बातें समझ में आई होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे comment में पूछ सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।